इस कुर्ती की कटिंग की वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड की हुई है, आप उस वीडियो को मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन में देख सकते हैं। एंड ये Nayra style kurti की जो stitching है वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है और सभी कुर्तियों से, तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए कंप्लीट वॉच करें। इसके साथ ही अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। So now let's get started. तो सबसे पहले मैंने ये बैक पार्ट लिया हुआ कुर्ती का और उसके बाद मैंने ये स्ट्रिप ली है। इसे जो है हम नेक की फिनिशिंग करेंगे, तो इसको सबसे पहले यहाँ पर इस तरीके से सेट करके रख लेना है और स्टिच कर लेना है पूरे नेक लाइन के ऊपर। तो देखिए इस तरीके से मैंने स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेने होंगे। कट्स लगा लेने के बाद इसे पीछे की ओर पलट देंगे और बिल्कुल किनारे पर टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये इस तरीके से मैंने टॉप स्टिच लगा ली है और फ्रंट पार्ट को भी मैंने इसी तरीके से रेडी कर लिया है। अब इसके किनारे को फोल्ड कर लेंगे, बस सिंगल फोल्ड कर लेंगे और हाथ से हेमिंग कर लेंगे। नेक लाइन को रेडी कर लेने के बाद अब इसके दोनों शोल्डर्स को ज्वाइन करना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और दोनों शोल्डर्स को ज्वाइन कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने दोनों शोल्डर्स को ज्वाइन कर लिया है। अब यहाँ पर स्लीव्स को ज्वाइन करेंगे, तो पहले स्लीव्स को रेडी करेंगे। तो स्लीव्स के ऊपर इसके घेर को रखकर अच्छे से एडजस्ट कर लेना है और दोनों को स्टिच कर लेना है। और बेटर होगा कि स्लीव्स की घेर को आप थोड़ा सा स्ट्रेच करके स्टिच करें। तो इस तरीके से स्लीव्स के ऊपर मैंने इसके घेर को अटैच कर लिया है और आप देख सकते हैं इसकी जो किनारी है उसको भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा ली है। यहाँ स्लीव्स की बॉटम पर आप पीको भी कर सकते हैं, बट मैंने बारीक डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगाई है। और सेम तरीके से दोनों ही स्लीव्स को मैंने रेडी कर लिया है। आपको भी इसी तरीके से सिलाई लगाकर रेडी कर लेना है। अब इसे कुर्ते में अटैच करना होगा। तो इसके लिए ये कुर्ती का फ्रंट आर्म होल है और ये स्लीव्स का फ्रंट आर्म होल है, तो दोनों को इसी तरीके से रख लेना है और इसे पलट कर पूरे राउंड में सिलाई लगा लेनी है। तो स्लीव्स को मैं बाद में अटैच करूंगी, तो अभी मैं इसे साइड में रखूंगी। और नेक को एनहांस करने के लिए मैंने ये कुछ पैचेस कट किए हैं जो मेरी पुरानी कुर्ती का है। इसे मैं नेक के ऊपर स्टिच करूंगी। तो जैसे ही इसकी एम्ब्रॉयडरी बनी हुई थी मैंने सेम उसी शेप में इसे कट कर लिया है और इसे मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर स्टिच करूँगी। और ये दो छोटे पैचेस हैं, तो इसे मैं फर्स्ट में और लास्ट में रखूँगी। अब इन सभी को मैं पिन से सिक्योर कर लूँगी और सिलाई लगाकर ज्वाइन कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने सारे पैचेस को अटैच कर लिया है जो यहाँ तक है।
एंड इसके साथ ही दोनों ही स्लीव्स भी अटैच हो गए हैं और स्लीव्स पूरी तरीके से रेडी है। एंड दोनों स्लीव्स के बॉटम को मैंने डबल फोल्ड कर कर सिलाई लगाई है। अब जो हम इसमें यहाँ पर और यहाँ पर इसके घेर को अटैच करेंगे, तो मैं आपको इसके घेर को दिखाती हूँ। नायरा कुर्ती के साइड स्लिट पर लेस लगी होती है, तो मैंने इस तरीके से दोनों साइड पर लेस लगा लिया है। आपको भी इसी तरीके से लेस लगाकर रेडी कर लेना है। अब अगर आपने कटिंग की वीडियो देखी है तो यहाँ हमने दो इंच का मार्जिन लिया था, तो यहाँ तक मेरा दो इंच का मार्जिन है। इसी तरीके से यहाँ भी दो इंच मार्क कर लेंगे और इस घेर को इस मार्क के ऊपर रखकर यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेनी है। मैं आपको नज़दीक से बताती हूँ। यहाँ से हमने दो इंच का मार्क लगाया, मतलब ये हमारे फिटिंग का मार्क है। यहाँ से हमारी सिलाई चलेगी, तो दोनों साइड पर इस तरीके से मार्क कर लेना है और इस घेर को लेना है। अब घेर पे जो लेस लगा है ना, उसको इस दो इंच वाले मार्क के ऊपर रख लेना है इस तरीके से, और यहाँ से होते हुए यहाँ तक सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो आप देख सकते हैं कुर्ती के दोनों टॉप पार्ट के ऊपर घेर अटैच हो गए हैं। इसी तरीके से घेर को अटैच कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से कुर्ती के दोनों ही घेर के ऊपर पहले आप लेस को स्टिच कर लें, जिस तरीके से मैंने स्टिच किया हुआ है, और उसके बाद इसके टॉप के साथ ज्वाइन करें। नायरा कुर्ती में साइड की स्टिचिंग थोड़ी डिफरेंट होती है और सभी कुर्तियों से। अब आप इसकी स्टिचिंग को ध्यान से देखें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अब कुर्ती में यहाँ पर साइड की फिटिंग वाली सिलाई को लगाएंगे, तो इसके लिए कुर्ती को इस तरीके से पलट लेना है और पलटने के बाद सभी जॉइंट्स को अच्छे से मिला लें और फिटिंग के लिए यहाँ से होते हुए यहाँ तक सिलाई लगा लें। तो स्लीव से होते हुए यहाँ कमर तक ही सिलाई लगानी है। तो फिटिंग के लिए जो भी आपने मार्क लगाया है उसी लाइन के ऊपर सिलाई लगाते जाएं। तो यहाँ तक मैंने सिलाई लगा ली है। अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे ऊपर कर लेना है। इस तरीके से ऊपर करके यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे और सिलाई को पक्का कर लेंगे। अब ये दूसरा वाला साइड है, यहाँ भी इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। मार्जिन वाले फैब्रिक को ऊपर कर लें और फिर सिलाई लगाएं। और ये सिलाई जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। एंड फाइनली हमारी ये नायरा स्टाइल डिज़ाइनर कुर्ती बनकर रेडी है।
एंड ये है कुर्ती के फाइनल लुक। और बॉटम को मैंने डबल फोल्ड करके सिलाई लगा ली है। कुर्ती को वेयर करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। इस कुर्ती को मैंने प्लाजो के साथ वेयर किया है। इस प्लाजो की कटिंग एंड स्टिचिंग मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है, आप मेरे चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आपने देखा इस कुर्ती को बनाना कितना ज़्यादा इजी था, लेकिन फिर भी अगर आपको वीडियो में कहीं भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड I hope कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.